दिल्ली के ही आनंद विहार इलाके में बीते दो दिन से पलायन करने वालों लोगों का हुजूम लगातार दिखाई दे रहा था, लेकिन अब यहाँ पुलिस की सख्ती दिखाई दे रही है। हमारे सहयोगी मनीष चौरसिया की रिपोर्ट देखिए।
ऑर्डर के हिसाब से लॉकडाउन का आज छठा दिन, लेकिन तस्वीरों के हिसाब से दिल्ली एनसीआर में आज पूरी तरह से लॉकडाउन का असर दिखाई पड़ रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूं आनंद विहार के आईएसबीटी के बाहर, यानी कि वो जगह जहां से दो दिन पहले तक ऐसी तस्वीरें आ रही थी कि लाखों की संख्या में मजदूर यहां इकट्ठा हो गए थे। लोग जो बाहर के राज्यों में रहते हैं, किसी और शहर में रहते हैं, दिल्ली से जाने के चक्कर में, पलायन के चक्कर में उनकी यहाँ एक लंबी भीड़ दिखाई पड़ रही थी। सोशल डिस्टेंसिंग उन्हें मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन अब आज सुबह की ये तस्वीर है कि पूरी तरह से सन्नाटा है। सड़क पर आपको ऐसा कोई मजदूर, कोई भी मुसाफिर दिखाई नहीं पड़ेगा जो शहर छोड़कर जाने की हिमाकत कर रहा हो। ये एंट्री गेट है आनंद विहार बस टर्मिनल का, और यहाँ पर आप देखिए किस तरह से पूरी तरह से बैरिकेडिंग कर दी गई है। सिर्फ जो स्टाफ के लोग हैं, चाहे वो पुलिस हो या दूसरे लोग हों, उनका आना जाना है, बाकी कोई भी यहाँ पर नहीं आ रहा है, किसी को भी यहाँ रुकने नहीं दिया जा रहा है। कुछ लोग भले ही यहाँ रह रहकर पहुँचते हैं, लेकिन उन्हें यहाँ से बाकायदा अब पुलिस डांट डपट कर भगा रही है। किसी को भी यहाँ अब खड़े होने की भी इजाज़त नहीं है। वीडियो जर्नलिस्ट अनूप यादव के साथ मनीष चौरसिया, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।